हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर फिर से एक नई रेसिपी के साथ। आज मैं लेकर आई हूँ आप सभी के लिए होली दिवाली Special न्यू मीठे Snacks की Recipe जो आप सभी को खूब पसंद आएगी। सिर्फ दो Cup मैदा से बना ये मीठा Snacks की Recipe इतना ये खस्ता बना हुआ है कि आप इसे महीनों भर भी स्टोर करके खा सकते हैं, बच्चे बड़े सभी को खूब पसंद आएंगे। तो बहुत ही जायकेदार त्योहारों का Special ये Shakarpare की Recipe आप सभी को खूब पसंद आएगी। कैसे बनाना है उसके लिए वीडियो को आप लोग स्टेप बाय स्टेप पूरा देखिए, तभी आप लोग सही से इसे बना पाएंगे। तो आइए रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
हेलो एवरीवन, मैं हूं बबीता और स्वागत करती हूं आप सभी का अपने कुकिंग चैनल पर। अगर आपको हमारी Receipes अच्छी लगती हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ऐसे नए नए वीडियोस हमेशा देखने के लिए। तो चलिए आगे रेसिपी शेयर करते हैं।
तो यहाँ पर रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मैंने सामग्री का डिटेल दे दिया है, इसे आप लोग नोट कर सकते हैं। तो इसी मेजरमेंट से अगर आप लोग बनाते हैं तो आप लोग भी परफेक्ट बना पाएंगे। तो दो Cup यहाँ पर मैंने मैदा लिया हुआ है। तो एक चौथाई छोटा चम्मच डालेंगे नमक। तो अब इसमें हम मोयन के लिए घी डालेंगे। तो इसी Cup से मैंने दो Cup मैदा छान कर लिया हुआ था। आप चाहें तो इसी Cup से हाफ Cup से थोड़ा कम घी डाल सकते हैं मोयन के लिए। तो घी परफेक्ट रहता है मोयन के लिए। तो यहाँ पर देखिए दो बड़ा चम्मच मैं घी ले रही हूँ। आप अगर Cup से माप रहे हैं तो थोड़ा-थोड़ा घी डालकर आप यहाँ पर मोयन तैयार कर सकते हैं। तो बिल्कुल ब्रेड क्रम्ब जैसा इस डो को हमें तैयार करना है, इस आटे को तैयार करना है। तो मैं थोड़ा-थोड़ा घी डालकर इसका हम ब्रेड क्रम्ब जैसा तैयार कर लेंगे। तो पहले एक बार मिक्स कर लेते हैं। पर देखिए अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे जिससे कि एक एक कण घी का मैदे में लग जाए। तो यहाँ पर देखिए हमें हाफ Cup से थोड़ा कम घी लगा है इतने मैदे के लिए। तो मैंने थोड़ा-थोड़ा घी डालकर इसे देख लिया है। और यहाँ पर चेक करने का यही तरीका है, इसे आप बाइंड करेंगे इस तरीके से आप लड्डू बनाएंगे तो अच्छी तरीके से बन जाएगा। देखिए इस तरीके का फॉर्म होना चाहिए, इतना ही घी हमें इसमें डालना है। तो यहाँ पर डो लगा लेते हैं, नॉर्मल पानी से डो लगाना है। थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए ना ज़्यादा सख्त ना ज़्यादा नरम इसका डो लगा लेना है। और ये लीजिए बहुत ही अच्छी तरीके से हमने डो तैयार कर लिया है। डो ना ज़्यादा सख्त है ना ज़्यादा नरम है। अच्छी तरीके से हाथों से एक बार फिर से मसल लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने बोर्ड पर इसे निकाल लिया है। आप चाहें तो इसे रेस्ट पर भी रख सकते हैं, लेकिन हम इसे रेस्ट पर नहीं रखेंगे, इसे तुरंत ही हम इसे कट कर लेते हैं। और देखिए कैसे इसकी कटिंग करनी है। तो इस तरीके से एक पीस हम ले लेंगे और हाथों से इसे रोल करके इसे पतला कर लेंगे। आप अपने मन चाहे शेप्स में इसे बना सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो। तो मैं इस तरीके से आपको बनाकर दिखा रही हूँ। आप चाहें तो इसे बर्फ़ी के शेप में, राउंड शेप में, स्क्वायर शेप में, किसी भी शेप में जैसा आपको शेप पसंद हो उस शेप में आप इसे बना सकते हैं। मैं आपको आज सिलेंड्रिकल शेप में बनाकर दिखा रही हूँ। तो इस तरीके का जो शेप है बच्चों को खूब पसंद आता है। तो इस तरीके हम शेप कट कर लेते हैं और सारे एक तरीके के शेप हो उस तरीके से मैं माप कर इसे कटिंग कर रही हूँ। और यहाँ पर देखिए सारी कटिंग हमने करके रख ली है। यहाँ पर मैंने ऑयल चढ़ा दिया है। ऑयल बिल्कुल नॉर्मल टेम्परेचर का होना चाहिए।
तो ऑयल इतना ही गर्म होना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने चेक कर लिया है और सारे कट किए हुए को इसी में डाल देंगे। तो इसे धीरे धीरे फ्राई करना है, लो टू मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है। देखिए हल्के हल्के इसमें बुलबुले आ रहे हैं। तो यहाँ पर ऑयल इसी तरीके का होना चाहिए, तभी जाकर शक्करपारे खस्ता बनेंगे। और यहाँ पर देखिए दस मिनट हो गए हैं, शक्करपारे में अच्छा कलर आने लगा है। बस थोड़ा सा और इसमें कलर आ जाए फिर इसे हम निकाल लेंगे। तो इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाना है, जिससे कि अच्छी तरीके से अंदर तक पक जाए और ये खस्ता हो जाए। यहाँ पर ये पक गया है, इसे हम निकाल लेंगे छान करके। और ये देखिए कितना खस्ता ये बना हुआ है। दूसरा बैच भी इसी तरीके से फ्राई कर लेते हैं। अगर आपको लगे कि ऑयल ज़्यादा गर्म हो गया है तो फ्लेम ऑफ कर दे, थोड़ा सा ऑयल को ठंडा कर लें, फिर आप फ्राई करें। तो तेज़ गर्म ऑयल में इसे फ्राई ना करें, नहीं तो ये खस्ता नहीं बनेंगे, ऊपर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए अच्छी तरीके से पकने की यही निशानी है कि फटने लगा है, इसमें क्रैक्स आ गए हैं। देखिए अच्छी तरीके से ये पक जाएंगे तो इसमें क्रैक्स आ जाएंगे और यही निशानी है कि अच्छी तरीके से पके हुए हैं। बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी है, इसे आप ज़रूर ट्राई करें। और ये देखिए कितनी अच्छी तरीके से ये क्रैक्स दिख रहे हैं, बहुत ही अच्छी तरीके से ये पक गए हैं। सेकंड बैच भी हमारा फ्राई हो गया, इसे हम छान कर निकाल लेंगे। तो सारे शक्करपारे हमने फ्राई कर लिए, इसे हमने निकाल लिया है। तो बहुत ही नए तरीके से, जैसे कि शुगर की कोटिंग वाला होता है, उस तरीके से हम इसे बनाने जा रहे हैं। तो इसे हम ठंडा होने देते हैं। और यहाँ पर मैंने ले लिया है चीनी शुगर सिरप बनाने के लिए। तो यहाँ पर देखिए डेढ़ कप चीनी लेंगे और हाफ कप जितना पानी लेंगे। तो यहाँ पर हमने कढ़ाई चढ़ा दिया है, डेढ़ कप जितना चीनी डाल दिया है, हाफ कप से थोड़ा कम ही पानी डाल रहे हैं। पानी की मात्रा इसमें कम ही रखना है, तो हाफ कप से थोड़ा कम ही हमने इसमें पानी डाला है। तो यहाँ पर देखिए इसे पिघलने देते हैं और लगातार चलाते रहेंगे। देखिए तो यहाँ पर इसे हम चेक करेंगे, एक तार की चाशनी आने तक इसे हमें पकाना है। तो यहाँ पर इसे हम चेक कर रहे हैं और ये देखिए एक तार की चाशनी बन गई है। कुछ पाँच से सात मिनट लगे हैं और ये एक तार की चाशनी बन गई है। गैस के फ्लेम को इसी टाइम हम ऑफ़ कर देंगे। तो अब आगे का प्रोसेस गैस के फ्लेम को ऑफ़ करके करेंगे। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा हमने इसे ठंडा कर दिया है। अब यहाँ पर डाल देंगे फ्राई करके रखा हुआ। तो यहाँ पर डालते इसे हम मिक्स करते रहेंगे और लगातार इसे मिक्स करते रहना है। देखिए थोड़ी थोड़ी देर पर इसे हम मिक्स करते रहेंगे। तो अच्छी सी शुगर की कोटिंग इस पर चढ़ जाए, लिपट जाए, उतने देर तक इसे हम मिक्स करते रहेंगे। तो ध्यान रखना है गैस के फ्लेम को हमें ऑन नहीं करना है, नहीं तो ये शुगर कैरमलाइज हो जाएगा और ये शक्करपारे नहीं बनेगा। तो यहाँ पर देखिए इसे लगातार मिक्स कर रहे हैं और यहाँ पर देखिए गैस का फ्लेम ऑफ है और इसे लगातार मिक्स करते रहेंगे इसी तरीके से और अच्छी तरीके से शुगर की कोटिंग इस पर चढ़ जाएगी। तो कुछ कुछ बातों का यहाँ पर ध्यान रखना होता है, कुछ कुछ टिप्स हैं जिसे आप फॉलो करेंगे तो आप भी सही से शक्करपारे बना पाएंगे। देखिए बहुत ही मस्त बने हुए हैं। यहाँ पर देखिए लगातार इसे हम मिक्स कर रहे हैं।
और ये देखिए शक्करपारे बनकर तैयार है। अच्छी से शुगर कोटिंग इस पर चढ़ चुकी है। थोड़ी देर इसे हम सूखने देते हैं और सूखने के बाद ये देखिए जो एक्स्ट्रा वाला भूरा है उसे हम अलग करके हटा लेते हैं और इसे एक प्लेट में हम निकाल लेते हैं। देखिए कितना क्रिस्पी बना हुआ है, इसकी आवाज़ आप सुन सकते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, बहुत ही जायकेदार, बहुत ही खस्ता शक्करपारे बनकर तैयार है। इसे आप किसी भी त्यौहार पर बनाइए, इसे आप महीनों भर स्टोर करके खा सकते हैं, ये ख़राब नहीं होते हैं। बच्चे बड़े सभी को पसंद आते हैं। तो किसी भी त्यौहार में या फिर कभी भी आपका मन चाहे इसे आप बना कर रख लीजिए। और यहाँ पर देखिए मैं तोड़ कर दिखा रही हूँ कितना ये क्रिस्पी बना हुआ है। अंदर का लेयर आप देख सकते हैं कितना ये फ्लेकी है। तो बहुत ही मज़ेदार मार्केट जैसी न्यू स्टाइल में शक्करपारे की रेसिपी है। उम्मीद है आप सभी को रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें और ऑल पर सेलेक्ट करें ताकि आपको नए नए रेसिपी समय पर मिलते रहे। फिर मिलते हैं दोस्तों एक नई रेसिपी के साथ अगले वीडियो में।